वेल्कम बैक गाइस तो दो फिट इंडियन चैनल बाइ निशान पंडे कैसे आप सब लोग दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि विया गूइंग तो अब जो हमारा पहला टॉपिक हम आज डिसकस करने जा रहे हैं एक जिसके अंदर में ाने करेंगे तो धोस्तों जैसा कि अब सब जानते होंगे कि कुछ खाने को खाने के बाद हमें बहुत ज़्यादा energetic और light feel होता है और कुछ खाना खाने के बाद बहुत आलस और ठकान आता है मतलब पेट तो भर जाता है लेकिन अंदर से वो energy levels हमारे हमेशा से down के down ही बने रहते हैं तो हम उसी के बारे में discuss करते हैं दोस्तों सबसे important चीज जिसके बारे हम discuss करने जा रहे हैं वो है milk जिया दोस्तों दूद आपने देखा होगा इस तरी के जो tetra packs होते हैं आज कल शेरों में बहुत common trend चलने लगा है कि इस तरी के processed milk का जो बहुत बड़ा trend चल रहा है तो हर कोई जाता है दुकान से एक डबबा उठाकर ले आता है जो packed milk है और वो महीनों महीनों एक महीने दो महीने तीन महीने तक खराब नहीं होते आपकी बॉड़ी को भी बहुत महनत करनी पड़ेगी वहीं पे दोस्तों जो फ्रेश काउ मिल्क होता है जो ताजा गाय का दूद होता है जो इतना डिफिकल्ट भी नहीं है इवन जो बड़ी ब्रैंड्स हैं वो भी आपको इससे सेल करती है जिनकी जो शेल्फ लाइफ होती है बेसिकली तीन से चार दिन से जादा की नहीं होती है और दोस्तों इतना या दखिएगा कि जिस चीज़ की जतनी ज़्यादा शेल्फ लाइफ होगी उसमें उतने ही कम प्राण होंगे खाने में आप कोई चीज जो पहली खराब है वही तो खराब नहीं होगी सीरिसी बात है दोस्तों तो प्रांड विहीन और प्रांड युक्त दूध इसको भी एक बहुत बड़े एंगल के समझने की जरूरत है आपको कि क्या चीज प्रांड युक्त है और क्यों से चीज प्रांड विह कॉल्स में, तो इतने सारे फूट लेवर можно काने के लिए आप प्रोसेस करने के लिए इस तरीके से रखे जाते हैं कि आप जाते ही बोल्ड हो जाते है और उन सब्सक्तवmp Ne double Sab si चाटे औक प्रांड पर व्यक्तरूह सर्या की में जाते हिम तो जाते हैं ब हैं जो इक आप उस को खाना सही है एक बार सोचिएगा अगली बार और खाने को सिर्फ टेस्ट में नहीं पहले प्रान की वाली में देखिएगा उसी तरीके से हमारा जो भारत है हमारे इंडिया में हर कोने में एक अलग टाइप का खाना मिलता है आप कश्मीन में जाकर दामालू खा सकते हैं में जाकर ढोगला खा सकते हैं नौर्थ इस्ट के अपने खुद के क्यूजीन्स हैं पंजाब के अपनी क्यूजीन्स हैं और हर एक स्टेट के अपने क्यूजीन्स हैं चाहे वो आपका मद्य प्रदेश हो उत्तर प्रदेश हो महराश्ट हो अब आपने देखा होगा कि ये क केरला के अंदर में जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि एक थाली मिलती है और वो हमेशा केले के पत्तल पे देते हैं लेकिन आपने के देखा ध्यान से कि जो केले के पत्तल पे शेप है यह हमारी जीप के साइस के जैसा है और इसका भी पूरा एक विग्यान है आप देख कैसे खानी है तो हमारे पुराने जमाने में जो भी खाना हुआ करता था डाइट सुआ करती थी मिल्स हुआ करती थी जो हमारा इंडियन फ्लेवर है उसको पूरा साइंटिफिकली सर्च करके बनाया जाता था जिससे डाल में एक अलग अमीनो ऐसेड है रोटी में लग अमीनो सेड है वो खाने के बाद में दौनों एक दूसरे की कंप्लिमेंटरी पूरा कर दिया करते थे तो दोस्तों अगली बार से अब जब भी खाना खाएं तो उसकी प्रानिक वैल्यू देखें के रालिफिक वैल्यू नहीं और ये देखेंगे तो इस बात का ध्यान रखें और फिर ये टेस्ट करके बताएं कि आपको कैसा फील हुआ और दोस्तों साथ में सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को टैप कीजिए और भी ज़्यादा आऊसम कंटेंट वीडियो जो आपकी आँखे खोलेगा मैं आपके सामने लेकर क्या आता रहूँगा प्लीज जायसाना मतर में सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और अपने कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको किन टॉपिक्स की उपर में और ज़्यादा वीडियो चाहिए तो मुझे और नए वीडियो बनाने में और ज़्यादा असानी होगी दोस्तों जड़े रहे हमारे साथ जैसी आराम जैहनुमान